Hello dear student, welcome to Gurukul classes. मैं धर्मेंद्र गोस्वामी। जैसा पता है कि हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं आपकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज को। याद रखिएगा, अगर आपने मेन डोमेन में, अगर आपने POLITICAL SCIENCE या फिर CIVICS आपने चूज़ किया है तो स्पेशली आप ही के लिए वीडियो है। याद रखिएगा, इसी सब्जेक्ट को हम CIVICS भी कहते हैं, इसी को हम कहते हैं POLITICAL SCIENCE भी। कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, दोनों का बात एक ही होता है, ठीक, दोनों का मतलब एक ही होता है। हाँ, अगर जिन्होंने मेन डोमेन में इसको सब्जेक्ट नहीं चूज़ किया है, चाहे आप बी ए हो, बी एस सी हो, बी कॉम या फिर एल एल बी हो, याद रखिएगा आपके जनरल टेस्ट में इन सब्जेक्ट से जैसे हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, POLITICAL SCIENCE हो गया तो या इकोनॉमिक्स हो गया, इनसे मिक्सचर होकर सेंटेंसेस आप में आते हैं, मिक्सचर होकर क्वेश्चंस बनते हैं जो आपके जनरल टेस्ट में पूछ लिए जाते हैं, इसलिए आपके लिए भी यह है इंपॉर्टेंट है। लेकिन जिन्होंने मेन डोमेन में इसको सेलेक्ट किया है उनके लिए तो स्पेशली ही है, ठीक। चलिए आइए वन बाई वन एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करना शुरू करते हैं। देखिए आज का हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है कि पहला क्वेश्चन है कि द्वितीय विश्व युद्ध कब से कब तक चला था। तो याद रखिएगा जो दूसरा विश्व युद्ध था वो चला था आपका उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर उन्नीस सौ पैंतालीस तक। उन्नीस सौ उनतालीस से पैंतालीस की बात आई है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। तो याद रखिएगा जो दूसरा विश्व युद्ध था वो उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर उन्नीस सौ पैंतालीस तक चला था, ठीक। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा सेकंड, हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि शीत युद्ध से क्या अभिप्राय है। इसको ना शीत युद्ध का क्या मतलब होता है, तो याद रखिएगा शीत युद्ध का जो मतलब होता है वो वास्तविक, इसका जो मतलब होता है वो होता है वास्तविक युद्ध न होकर हमेशा युद्ध की स्थिति में बने रहना। इसका मतलब युद्ध तो नहीं हो रहा है लेकिन युद्ध की संभावना बनी हुई है, तो इस जो कंडीशन होती है इसी को हम बोलते हैं शीत युद्ध। इसलिए इस ऑप्शन को हम क्लिक कर देंगे। यहाँ थोड़ा सा ऑप्शन आगे पीछे हो गया है तो इसको हम कर लेंगे बी और इसको कर लेंगे हम सी, ठीक। तो बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा शीत युद्ध का मतलब होता है कि वास्तविक मतलब सच में युद्ध नहीं होता है लेकिन युद्ध के हालात बने रहते हैं कि शायद अब युद्ध हो जाए, अब युद्ध हो जाए, तो इस कंडीशन को बोलते हैं शीत युद्ध, ठीक। अब आ जाएंगे, देखिए हमारा तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यह क्वेश्चन कह रहा है कि वायसा, वार, वारसा संधि किस गुट की देन है। तो जो वारसा जो संधि थी वो किस गुट की देन है, तो जान रहिएगा वारसा जो संधि है वो पूर्वी गुट की देन है। और पूर्वी गुट की बात देखिए है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमें यहाँ बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा वारसा संधि जो है वो पूर्वी गुट की देन है, ये याद रखिएगा, ठीक। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है कि क्यूबा पर निम्न में से किसका शासन था। तो याद रखिएगा क्यूबा पे जो साधन शासन था वो था साम्यवादियों का, और साम्यवादियों की बात आई है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा क्यूबा में साम्यवादियों का शासन था। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा फिफ्थ नंबर क्वेश्चन रहा है कि निम्नलिखित में से कौन गुट निरपेक्ष आंदोलन से संबंधित नहीं है। अब देखिए ऑप्शन ए आया है कर्नल नास-, कर्नल नासिर आया है, ऑप्शन बी में ब्राज टीटो आया है, ऑप्शन सी में आया है यहाँ पे पंडित जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन डी में है विल्सन। तो इसमें पूछा है कि कौन इससे संबंधित नहीं है, और जो नहीं है वो है विल्सन। विल्सन जो है ये गुटनिरपेक्षता से संबंधित नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर हम यहाँ पे डी पे क्लिक कर देंगे। लेकिन कार्ड जो है कर्नल नासिर जो है ये संबंधित है, ब्राज टीटो ये भी संबंधित, जवाहरलाल नेहरू भी क्या है संबंधित है। और क्वेश्चन कह रहा है कौन संबंधित नहीं है, तो विल्सन संबंधित नहीं है, इसलिए हम डी नंबर को क्लिक कर देंगे। फिर देखिए आ जाएंगे सिक्स नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि गुट निरपेक्ष आंदोलन का क्या लक्ष्य है? तो जो गुट निरपेक्ष जो आंदोलन है उसका क्या लक्ष्य मेन क्या है? तो याद रखिए गुट निरपेक्ष जो आंदोलन का जो मुख्य लक्ष्य है वो विश्व सरकार की स्थापना करना भी है, परमाणु अप्रसार, परमाणु के प्रसारण को रोकना भी है और विश्व राजनीति में तृतीय गुट का निर्माण भी है। इसलिए याद रखिएगा हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये सभी ऑप्शन क्या है हमारे सही हैं, इसलिए हम यहाँ पे उपरोक्त सभी ऑप्शन नंबर डी को यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। तो याद रखिए गुट गुट निरपेक्ष आंदोलन का जो लक्ष्य है वो विश्व सरकार की स्थापना भी है, परमाणु अप्रसार भी है और विश्व राजनीति में तृतीय गुट का निर्माण भी है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे सेवन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि गुट निरपेक्ष आंदोलन नरम पड़ता जा रहा है, इसका प्रमुख कारण है। तो इसका प्रमुख कारण क्या है? तो गुट निरपेक्ष जो है वो लगातार क्या होता जा रहा है, ये नरम पड़ता जा रहा है। इसका जो मुख्य कारण है ना ये है गुट निरपेक्षता का विचार वैश्वीकरण के कारण अप्रासंगिक हो गया है, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ जो बी होगा हम बी नंबर को क्लिक कर देंगे। याद रखिएगा गुट निरपेक्ष आंदोलन नरम पड़ता जा रहा है, इसका जो प्रमुख कारण है वो है गुट निरपेक्षता का विचार वैश्वीकरण के कारण अप्रासंगिक है, ठीक, इसलिए हमारा यहाँ बी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा एट नंबर क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा गुट निरपेक्ष देश नहीं है? तो याद रखिएगा इन चारों की बात करें जो गुट निरपेक्ष देश नहीं है वो है option number A Britain. Britain जो है गुट निरपेक्ष देश नहीं है। श्रीलंका हो गया, मिस्र हो गया, इंडोनेशिया हो गया, ये सब क्या है गुट निरपेक्ष देश है और कौन नहीं है वो है ब्रिटेन, इसलिए ब्रिटेन को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए आ जाएंगे नाइन्थ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि गुट निरपेक्ष आंदोलन, जो गुट निरपेक्ष जो आंदोलन है इसका प्रथम सम्मेलन कब हुआ था, या फिर गुट निरपेक्ष आंदोलन की नींव कब पड़ी थी, या प्रथम सम्मेलन कब हुआ था या इसकी प्रथम नींव कब पड़ी थी, बात एक ही है। तो याद रखिएगा इसकी जो प्रथम सम्मेलन हुआ था, जो प्रथम नींव जो पड़ी थी, ये हुआ था बेलग्रेड में 1961 में, और बेलग्रेड 1961 आया ऑप्शन नंबर डी में, तो यहाँ पे डी नंबर हम क्लिक कर देंगे। याद रखिएगा गुट निरपेक्ष आंदोलन का जो प्रथम सम्मेलन या फिर इसकी जो प्रथम नींव जो पड़ी थी वो बेलग्रेड में 1961 में पड़ी थी, ये आपको याद रखना है, ठीक। फिर आ जाएंगे देखिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में, देखिए दसवां नंबर हमारा क्वेश्चन क्या है कि परमाणु अप्रसार संधि, जिसको शॉर्ट में हम कहते हैं एनपीटी, की परिभाषा के अंतर्गत निम्न में से कौन परमाणु शक्ति संपन्न नहीं माना गया है? तो कौन इनमें जो देश हैं कौन परमाणु संपन्न नहीं है, कौन सा देश, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस या जापान, इन सभी में। तो इसमें हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा जापान। जापान जो है एक परमाणु संपन्न देश नहीं माना गया है, इसलिए हम यहाँ डी नंबर पर यहाँ पे क्लिक कर देंगे, ठीक। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा इलेवन नंबर क्वेश्चन रह रहा है कि शीत युद्ध से क्या अभिप्राय है। तो ये शीत युद्ध से क्या अभिप्राय है, तो अब देखिए शीत युद्ध से अभिप्राय क्या है, ऑप्शन ए, बी, सी और डी दिया गया है। तो याद रखिएगा हमारा जो सही आंसर है वो है संयुक्त राज्य अमेरिका एवं सोवियत संघ के बीच एक प्रतिस्पर्धा। जी हाँ बिल्कुल, जब ये विश्व युद्ध चल रहा था तो उसी के समय क्या था कि विश्व युद्ध के बाद ही यहाँ संयुक्त राज्य अमेरिका, एक तरफ अमेरिका आ गया था और एक सोवियत संघ आ गया था और पूरा विश्व दो पार्ट में डिवाइड हो गया था। एक तरफ हो गया था अमेरिका का ग्रुप और एक तरफ हो गया था सोवियत संघ, जिसे हम रशिया या रूस के नाम से आज जानते हैं, ठीक। इसलिए हमेशा अमेरिका और रशिया के बीच में हमेशा संघर्ष देखने को मिलता है, ठीक। ये बहुत ही पुरानी इनकी स्ट्रगल चली आ रही, स्ट्रगल क्या कह सकते हैं, वॉर की कंडीशन के शुरू से ही बनी हुई है इनके साथ। तो शीत युद्ध का जो अभिप्राय है वो संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ के बीच एक प्रतिस्पर्धा की संभावना या कह सकते हैं उसकी जो कंडीशन है उसको बोला जाता है। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन रहेगा कि गुट निरपेक्ष आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य क्या है। तो देखिए option A B C D आया है, तो याद रखिए गुट निरपेक्ष जो इसका जो मुख्य जो क्या है या उद्देश्य जो है ये याद रखिए है किसी भी सैन्य संगठन में शामिल न होना। गुट निरपेक्ष का मतलब आपको बताया गया एक तरफ कौन थे, संयुक्त राज्य अमेरिका था और एक तरफ क्या था, यूएसएसआर था, ठीक, रशिया था। और गुट निरपेक्ष जो देश थे, चूंकि पूरा का विश्व, विश्व जो था दो पार्ट में डिवाइड हो गया था, एक तरफ अमेरिकन ग्रुप था, एक तरफ रशिया का ग्रुप था, और कुछ ऐसे देश थे जो कि दोनों में शामिल नहीं होना चाह रहे थे, न तो अमेरिका की तरफ न तो, अ, रशिया की तरफ जाना चाह रहे थे। तो उन जो दे, जो देश दोनों में से किसी भी गुट में पार्ट नहीं लेना चाह रहे थे, अपने आप को अलग रखना चाह रहे थे, दोनों तरफ से अच्छे रिश्ते बना के चलना चाह रहे थे, उन्हीं को हमने कहा, उन्हीं को नाम दिया गया गुट निरपेक्ष आंदोलन। उन्होंने ही शुरू किया था कि हम किसी भी पार्ट, किसी भी ग्रुप का मेंबर हम नहीं बनेंगे, हम एकदम अलग रहेंगे, और हमारा भारत देश भी उनमें से एक था, ठीक। इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर बी जो होगा यहाँ राइट आंसर हो जाएगा, किसी भी सैन्य संगठन में शामिल नहीं होना है हमें, न तो अमेरिका की तरफ न तो यूएसएसआर की तरफ, ठीक। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा थर्टीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि मार्शल योजना से क्या अभिप्राय है। तो मार्शल योजना से क्या अभिप्राय है, तो याद रखिएगा द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अमेरिका द्वारा यूरोप की आर्थिक सहायता करना जो है ना, ये मार्शल जो है मार्शल योजना का से संबंधित है, और इसलिए हमारे यहाँ ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा मार्शल योजना का जो मतलब है वो क्या है, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अमेरिका द्वारा यूरोप की आर्थिक सहायता करना, इसी को मार्शल योजना कहा जाता है, ठीक। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा फोर्टीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि शीत युद्ध के प्रमुख कारण क्या हैं। तो शीत युद्ध का जो प्रमुख कारण था वो कौन था, देखिए पहला कह रहा है परमाणु बम की तकनीक, या फिर दूसरा है वीटो का प्रयोग, तीसरा था सोवियत संघ द्वारा बर्लिन की घेराबंदी, या ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो याद रखिएगा ये सभी आंसर हमारे क्या है, सही है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी को हम क्लिक कर देंगे। शीत युद्ध के जो थे वो प्रमुख कारण क्या थे, परमाणु बम की तकनीक भी थी, वीटो का प्रयोग भी था, और सोवियत संघ द्वारा बर्लिन की घेराबंदी भी थी, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर जो डी होगा हम डी नंबर को क्लिक कर देंगे, ठीक। फिर आ जाएंगे देखिए फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है कि उन्नीस सौ साठ के दशक में अमेरिका, अमेरिका और सोवियत संघ महाशक्तियों देशों के बीच कौन सा महत्वपूर्ण समझौते हुए थे। तो जो उन्नीस सौ साठ के दशक के बीच अमेरिका और सोवियत संघ के बीच कौन से जो है महत्वपूर्ण समझौते हुए थे, हमें ये बताना है। तो याद रखिएगा ऑप्शन ए में है देखिए परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संबंधी, परमाणु जो परीक्षण प्रतिबंध संधि हुई थी, या फिर परमाणु अप्रसार संधि हुई थी, या फिर सी नंबर केवल बी, या फिर ऑप्शन डी ए बी दोनों। तो याद रखिएगा हमारा जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों ही हुए थे। जो अमेरिका और सोवियत संघ के बीच में जो, जो महत्वपूर्ण समझौते हुए थे वो परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि भी थी और परमाणु अप्रसार संधि भी थी, इसलिए हमारा ऑप्शन जो डी होगा ए और बी दोनों, हम ए और बी दोनों को मान लेंगे, इसलिए ऑप्शन नंबर डी को यहाँ पे क्लिक कर देंगे। फिर देखिए आ जाएंगे सोलहवां नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पश्चिमी गठबंधन द्वारा अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में नाटो की स्थापना की, की गई। इस संगठन में कितने देश शामिल थे? तो जो, जो पश्चिमी संगठन द्वारा जो अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में नाटो की स्थापना की गई थी, उस संगठन में कितने देश शामिल किए गए थे, कितने देश उस समय शामिल थे? तो याद रखिएगा टोटल जो देश थे वो थे बारह देश, और बारह देखिए है ऑप्शन नंबर बी में, तो हम यहाँ पे बी नंबर को क्लिक कर देंगे। याद रखिएगा पश्चिमी संगठन द्वारा अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में नाटो की स्थापना की गई, इस संगठन में टोटल बारह देश शामिल थे, ठीक, इसलिए बी नंबर हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है सत्रह नंबर, वारस की संधि किस वर्ष हुई थी? तो याद रखिएगा वारसा, वारसा की जो संधि हुई थी, वारसा की संधि वो हुई थी वर्ष 1955 में। 1955 देखिए है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारे यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा वारसा की संधि जो हुई थी वो 1955 में हुई थी। फिर देखिए आ जाएंगे 18 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि गुट निरपेक्षता के प्रमुख तत्व क्या हैं? तो याद रखिएगा गुट निरपेक्षता के जो प्रमुख तत्व हैं वो स्वतंत्र विदेश नीति भी है, शांति की नीति का समर्थन भी है, ठीक, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर जो आया है यहाँ पे ऑप्शन डी, ये सभी जो हैं, तो ये सभी जो है हम ये सभी कर देंगे, इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए भी सही है, ऑप्शन नंबर बी है, इसलिए ये सभी को हम क्लिक कर देंगे। तो गुट निरपेक्ष के जो प्रमुख तत्व हैं स्वतंत्र विदेश नीति भी है और शांति की नीति का समर्थन भी है, ठीक। अब आ जाएंगे हमारा देखिए उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन क्या है कि वर्ष 2012 में हुए तेहरान सम्मेलन में गुटनिरपेक्ष देशों की संख्या कितनी थी? तो याद रखिएगा उन्नीस सौ बारह, दो हज़ार बारह में, सॉरी, वर्ष 2012 में हुए तेहरान सम्मेलन में गुटनिरपेक्ष देशों की जो संख्या थी वो टोटल संख्या थी आपकी 120 देश। और 120 देश अगर देखिए यहाँ पे अगर बात करें कहाँ पे आए हैं, तो ये है ऑप्शन नंबर हमारा ए में, तो यहाँ पे हम ए नंबर यहाँ पे क्लिक कर देंगे। जैसे कि वर्ष 2012 में हुए तेहरान सम्मेलन में गुटनिरपेक्ष देशों की जो टोटल संख्या है वो 120 है, ये याद रखिएगा, ठीक। फिर आ जाएंगे देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि बीसवां नंबर पे गुटनिरपेक्ष आंदोलन के समय संस्थापक सदस्य देश इंडोनेशिया के राष्ट्रपति कौन थे? तो याद रखिए गुट निरपेक्ष आंदोलन के समय जो सदस्य देश जो इंडोनेशिया था, इसके जो कह सकते हैं राष्ट्रपति जो थे वो थे सुकर्णो। और सुकर्णो देखिए है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा गुट निरपेक्ष आंदोलन के समय संस्थापक सदस्य देश इंडोनेशिया के जो तत्कालीन जो राष्ट्रपति थे वो थे सुकर्णो थे, ये याद रखिएगा, ठीक। फिर आ जाएंगे देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या करा है कि वर्ष 1972 में किसके व्यापार एवं विकास से संबंधित सम्मेलन में towards a new trade policy for development शीर्षक में एक रिपोर्ट प्रस्तुत की गई थी। तो ये कब की गई थी, कहाँ की गई थी? तो याद रखिएगा इनमें हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, संयुक्त राष्ट्र संघ में। तो याद रखिएगा वर्ष 1972 में संयुक्त राष्ट्र संघ के व्यापार एवं विकास से संबंधित सम्मेलन जो था towards a new trade policy for development शीर्षक में जो रिपोर्ट प्रस्तुत की गई थी वो संयुक्त राष्ट्र संघ में प्रस्तुत की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस में, ठीक। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्वेश्चन क्या कर रहा है कि समिति परमाणु परीक्षण संधि कब प्रभावी हुई? तो याद रखिएगा समिति परमाणु परीक्षण जो संधि थी जो, जो लागू हुई है, जो प्रभावित हुई, प्रभावित रूप से जो लागू, लागू हुई थी, वो हुई थी आपका 10 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरसठ से। तो यहाँ पे है 10 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरसठ, ऑप्शन नंबर ए में आया है, तो हमारा यहाँ पे ए नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा समिति परमाणु परीक्षण संधि जो प्रभावी रूप से जो प्रभावी हुई थी वो 10 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरसठ से हुई थी, ठीक। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि तेईसवां नंबर सुमेलित कीजिए। क्या सुमेलित करना है? एक तरफ है गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना से संबंधित नेता हैं और एक तरफ है उस उन नेताओं से संबंधित देश हैं। तो इस जो नेता हैं वो किस देश से संबंधित हैं, हमें इसको क्या करना है, एक दूसरे से मैच कराना है, ठीक। तो आइए देखते हैं। अब देखिए यहाँ पहला ऑप्शन हमारा क्या है, जोसेफ ब्रास टीटो। अब ये जोसेफ ब्रास टीटो जो है ये कहाँ से संबंधित हैं, हमें ये देखना है। तो याद रखिएगा ये संबंधित हैं आपके, ये हैं यूगोस्लाविया से हैं, शासक हैं, ठीक। तो ये यहाँ पे क्लिक कर देंगे। दूसरा देखेंगे गमाल अब्दुल नासिर, ये कहाँ से संबंधित है, बी नंबर ऑप्शन पे जो है, तो याद रखिएगा जो बी नंबर ऑप्शन आए हैं ये संबंधित हैं आपके मिस्र के शासक ये हैं, ठीक। फिर अगर बात करें वामे एनकुमा जो हैं ये कहाँ से संबंधित हैं, तो ये संबंधित है, याद रखिएगा ये हैं संबंधित है किससे, घाना के प्रधानमंत्री हैं। और लास्ट बचा क्या है, जवाहरलाल नेहरू। तो जवाहरलाल नेहरू में पता है कहाँ के प्रधानमंत्री हैं, ये भारत के प्रधानमंत्री हैं। अब इसमें हमारा ऑप्शन क्या बन रहा है, अब ये ऑप्शन हमें मैच कराना है कि किस में आया है। अगर आप ध्यान से देखें तो ये ऑप्शन आया है ऑप्शन नंबर बी में आया है। देखिए ए का कौन है, ए का हो गया तीसरा, तो देखिए ए का क्या है यहाँ पे तीसरा है। फिर देखिए बी का क्या है, बी का होना चाहिए पहला, तो ये है बी का पहला हो गया, ठीक। फिर देखिए आया है सी का क्या है दूसरा, तो ये सी का हो गया यहाँ पर दूसरा हो गया। और क्या है डी का हो गया आपका चौथा, तो डी का यहाँ पे हो गया चौथा। तो ये हमारा लाइन क्या हो गया, मैच कर गया है, तो हमारा यही आंसर हो जाएगा, ठीक। तो बी नंबर हमारा राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। तो मे भी आप समझ गए होंगे कैसे आपको मैच कराना है। पहले वहाँ पे सही क्लिक करने के बाद फिर आपको देखना है कि कौन सा हमारा राइट आंसर होगा। तो हमारा राइट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक। तो यहाँ पे बी को हम क्लिक कर देंगे। फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला, हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि चौबीस नंबर, परमाणु अप्रसार संधि के संदर्भ में दिए गए कथनों का अध्ययन करते हुए कूट की सहायता से उत्तर का चयन कीजिए, ठीक। अब क्या दिया गया है, देखिए पहला ऑप्शन क्या है, एक जनवरी उन्नीस सौ, पहले देखिए यहाँ फोर ऑप्शन दिए गए, इन चारों ऑप्शन को पहले हम पढ़ लेते हैं फिर उसके बाद डिसाइड करें। देखिए एक जनवरी उन्नीस सौ से पहले किसी परमाणु सामग, साम, आ, क्या है सामग्रियों का, का निर्माण एवं विस्फोट किया हो तो वह देश परमाणु संपन्न देश माना जाएगा। ये बिल्कुल सही है ऑप्शन, चलिए इसको मान ले रहे हैं, ये सही है। फिर देखिए इस परिमा इस परिभाषा के अंतर्गत अमेरिका, सोवियत संघ, अब जो कि रूस में जाना जाता है सोवियत संघ, ब्रिटेन, फ्रांस एवं चीन को परमाणु संपन्न देश माना गया, ये भी बिल्कुल सही है। फिर देखेंगे यहाँ पे परमाणु संबंधित देशों को किसी भी देश में परमाणु विस्फोट का अधिकार दिया गया था, नहीं ये गलत है। फिर देखेंगे परमाणु संपन्न देश को परमाणु हथियार रखने की अनुमति दी गई, तो ये बिल्कुल सही है। अब इसमें हमारा ऑप्शन कौन-कौन सा देखा जाए तो ऑप्शन नंबर हमारा ए सही है, बी सही है और यहाँ पर देखा जाए ऑप्शन फोर, तो one two four, one two four किस में आया है, तो वन टू फोर आया है, देखिए ऑप्शन नंबर डी में आया है वन टू फोर, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आया है, तो हम यहाँ पे डी नंबर को यहाँ पे क्लिक कर देंगे। मे बी ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए अगर ये डिटेल आपको नहीं पता है तो इसको आराम से पढ़िए कि यहाँ पे जो भी ऑप्शन दिए गए हैं ये जानते रहेगा, ये जो फैक्ट है एकदम सही है, जो गलत ऑप्शन है वो कौन है, ये ऑप्शन नंबर हमारा क्या है थ्री गलत था। जब थ्री गलत है तो तीन अगर सही है तो तीनों में अगर सीक्वेंस बनाएंगे तो वन टू फोर बनेगा और one two four D number पे आया है, इसलिए हमारा डी नंबर ऑप्शन यहाँ पे राइट हो गया था। ठीक, फिर देखिए आ जाएंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि दिए गए कथनों पर विचार करते हुए कूट की सहायता से सही विकल्पों का चयन करिए। पहला देखिए ऑप्शन क्या कह रहा है कि गुट निरपेक्षता की नीति का अनुसरण करने वाले अधिकतर देश नौ स्वतंत्र राष्ट्र थे। ये बिल्कुल सही है कि जो गुट निरपेक्षता को जिन्होंने ज्वाइन किया था वो हाल ही में आज़ाद हुए देश थे, ये बिल्कुल सही है, तो इसको हमने टिक कर दिया, चलिए सही हो गया। फिर कह रहे विभिन्न कारणों से गुट निरपेक्ष देश जिसमें भारत भी शामिल था, शामिल है, युद्ध में शामिल हुए थे। बिल्कुल सही है कि ये गुट निरपेक्ष जो देश थे किसी न किसी वजह से वो शामिल हो ही गए थे, ये भी हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही है। फिर अधिकांश गुटनिरपेक्ष देश को न्यूनतम विकसित या अल्प विकसित देशों की श्रेणी में रखा गया था, ये भी बिल्कुल सही है ऑप्शन। और फिर यूरोपियन देशों की तरह गुटनिरपेक्ष देशों में औद्योगिक प्रगति नहीं है, अगर उनकी अपेक्षा देखें तो यहाँ औद्योगिक प्रगति नहीं है, ये भी बात हमारी क्या है, बिल्कुल ये सही है। इसलिए ऑप्शन नंबर एक दो तीन चार ये चारों ही सही हैं और चारों की बात किसमें की गई है और ये की गई, देखिए ऑप्शन नंबर ए में ही आया है वन टू थ्री फोर, इसलिए हमारा यहाँ पे ऑप्शन नंबर यहाँ पे फोर जो, जो हो जाएगा, ऑप्शन ए जो होगा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, तो मैं भी आपको यहाँ पे सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। हाँ, अगर आपके लिए बहुत ढेर सारे क्वेश्चन अगर आप देखिए, बहुत से लोग क्या करते हैं, साइंस जो होते हैं, साइंस वर्ग से वो आ जाते हैं आर्ट में, तो वहाँ पे उनको बहुत दिक्कत होती है। तो उनके लिए क्या है कि एक एक क्वेश्चन को बहुत ही आसान से समझते हैं, बार बार उसको पढ़ें, बार बार अगर पढ़ नहीं सकते तो एटलीस्ट बार बार वीडियो को वॉच करें, क्योंकि कई बार चीज़ें होता है पढ़ने से याद नहीं होता लेकिन सुनते सुनते याद हो जाता है। तो आप क्वेश्चन जितने भी कराए जाएँ उन सभी को बार बार वॉच करते रहिए, बार बार केवल सुनते रहिए, और ऐसे सुनते सुनते देखते देखते जैसे क्वेश्चन अगर ये एग्जाम में आएगा तुरंत आपको क्या हो जाएगा, तुरंत याद आ जाएगा और तुरंत आप क्लिक कर देंगे। ठीक, तो चलिए आज कितने रखते हैं। Thank you very much for watching this video. और हाँ, अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you very much for watching this video. Thank you.